अन्मोल विचार मा बाप का हाथ पकड़ के रखे लोगों के पाउप पकड़ने के जवरत नहीं पड़ेगी दूसरे लोगों को खुश करने के लिए कभी अपने मता पिता पर गुश्या मत होना मा की ममता और पिता की छमता का अंदाजा लगाना भी शंभों नहीं है अपने मता पिता से प्रेम करे और उनके शाथ प्यार से पेशाए नहीं तो इस बात का पश्टावा उनके जाने के बाद होगा जब आप छोटे थे तो आपके मता पिता ने आपको नहीं छोड़ा इसलिए जब वो बूढे हो जाए तो उन्हें भी मत छोड़िये पके हुए फल के तीन पहचान होती है एक तो वो नर्म हो जाता है दूसरा वो मीठा हो जाता है और तीस्रा उसका रंग बदल जाता है इसी तरह से अच्छे पड़िवक बैकति की भी तीन पहचान होती है पहली उसमें नर्मता होती है दूसरा उसकी वानी में मिठास होती है और तीस्रा उसके चहरे पर आत्म बिश्वास का रंग होता है शन्सार के सारे रिष्टे नाते जूटे हैं जो की सरीर छूटने के साथ ही खत्म हो जाते हैं ठीक जैसे की नाव के पार पहुँचने के बाद शव्यात्री अलग-अलग चले जाते हैं इसलिए किसी के प्रती मोह ना रखे बढ़ना बहुत दुख सहना पड़ेगा सच्चा और पक्का रिष्टा तो आत्मा का अप्रमात्मा के साथ है प्लीज आप लोग कोई अच्छी लगी हो तो मुझे थोरा सा सपोर्ट करे प्लीज